Everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni. आज मैं आपको पढ़ाऊंगी class10english footprints without feet book का आखिरी chapter the book that saved the earth. ये जो चैप्टर है गाइज, ये एक प्ले के फॉर्मेट में है। तो सबसे पहले जानते हैं इस प्ले के करेक्टर्स कौन-कौन हैं। पहला करेक्टर इस प्ले का है एक हिस्टोरियन, जो हमारे को इस प्ले से इंट्रोड्यूस कराएगी कि क्या होने वाला है इस प्ले में। बाकी के करेक्टर्स जो हैं इनका नाम आप पढ़िए और आप बहुत जोर जोर की हंसने वाले। पहला नाम है great and mighty think tank, दूसरा नाम है अप्रेंटिस नूडल, थर्ड करेक्टर है हमारे कैप्टन ओमेगा, नेक्स्ट है लेफ्टिनेंट आयोटा, नेक्स्ट है सार्जेंट ऊप। अब आप सोच रहे होंगे ये कैसे ऐसे नाम है, नूडल, ओमेगा, आयोटा, ऊप। तो गाइज ये मार्स के लोगों के नाम है। देखो जो ये हमारी पहली करेक्टर है इसको छोड़ के, ये हिस्टोरियन को छोड़ के इनकी मैंने फोटो लगा दी है, इनको छोड़ के ये बाकी जितने भी करेक्टर्स है, ग्रेट माइटी थिंक टैंक ये है, mighty think tank, Noodle, Omega, lieutenant Iota, ऊप, ये सब मार्स के लोग हैं, यानी कि ये सब एलियंस हैं और ये इस प्ले के मेन करेक्टर्स हैं। होने क्या वाला है इस प्ले में, देखो हमें ये बताया जाएगा कि 2040 में, 2040 में अर्थ के ऊपर एक एलियन अटैक हुआ था। कौन कर रहा था वो एलियन अटैक? ये मार्स के एलियंस ने ये अटैक करने का प्लान करा था। ये अपना स्पेसशिप लेके हमारे अर्थ पे आते हैं। अब जब ये हमारे अर्थ पे आते हैं तो ये कहाँ चले जाते हैं? अर्थ की एक लाइब्रेरी में चले जाते हैं। 2040 है ना, 2040 में आते हैं ये अर्थ पे और ये एक अर्थ की लाइब्रेरी में चले जाते हैं। अब जब ये लाइब्रेरी में जाते हैं इस लाइब्रेरी में इन्हें क्या मिलेंगी? ऑब्वियस है बुक्स मिलेंगी। तो ये लोग उन बुक्स को देखते हैं, समझते हैं कि क्या है बुक्स, और एक बुक को ये रीड कर लेते हैं जो भी कुछ उस बुक में लिखा होता है, और जो भी उस बुक में लिखा होता है ये उसको ना सच मान लेते हैं। जो भी बातें उस बुक में लिखी होती है ये उसको सच मान लेते हैं मार्स के एलियंस, और ना बहुत ज़्यादा डर जाते हैं अर्थ के लोगों से। इन्हें लगता है अरे भैया ये तो उन्होंने बुक्स में क्या क्या बातें लिख रखी है, अर्थ के लोग तो बड़े डेंजर है। और जो इनका प्लान था कि हमारे अर्थ पे हमला करेंगे, इन्वेजन करेंगे, अटैक करेंगे, अर्थ को कब्जा लेंगे, वो प्लान व्लान ये फ्लॉप करके अपना पूरे की पूरी साजिशें छोड़ के भाग जाते हैं अपने स्पेसशिप में, क्योंकि जो बुक इन्होंने पढ़ी थी उसमें जो कुछ भी लिखा हुआ था उसको पढ़ के ये बहुत ज़्यादा डर जाते हैं। इन्हें लगता है अर्थ के लोग तो बहुत एडवांस है, इन्हें तो काफ़ी कुछ नॉलेज है और ये बहुत डेंजरस है। तो ये सारे एलियंस डर के मारे भाग जाते हैं। तो तभी इस चैप्टर का नाम क्या है, the book that save the earth. इस चैप्टर में हम ये जानेंगे, इस प्ले में हम ये जानेंगे कि भाई ऐसी कौन सी बुक थी जिसने 2040 में जब मार्स के एलियंस हम पे अटैक करने आए थे उनसे हमें बचा लिया था। तो ये है हमारा सिंपल सा प्ले। तो चलो शुरू करते हैं हम अपने इस प्ले को। तो प्ले जो होता है, जैसे आज के समय पे आपने देखा होगा कहीं पे भी प्ले वगैरह चलते हैं तो वो थिएटर्स होते हैं, वहाँ पे करेक्टर प्ले कर रहे होते हैं नेट। अब यहाँ इस प्ले में एक बहुत बड़ा ट्विस्ट है, वो है टाइम का ट्विस्ट गाइस, टाइम ट्विस्ट। ये देखो आप, ये जो प्ले चलेगा ये प्ले हो रहा है ट्वेंटी फिफ्थ सेंचुरी में, 25वीं सदी में, फ्यूचर में ये प्ले चल रहा है। और कहाँ पे चल रहा है, जगह कौन सी है जहाँ पे ये प्ले चल रहा है? म्यूजियम ऑफ एंशिएंट हिस्ट्री में, यानी कि एक म्यूजियम है उस म्यूजियम में ये प्ले एक प्रोजेक्टर पे दिखाया जा रहा है। वो 25वीं सदी का म्यूजियम है और वहाँ पे बहुत सारी ऑडियंस आई हुई है इस प्ले को देखने और वहाँ पे उन लोगों को ये बताया जा रहा है कि कैसे 2040 में जब एलियंस आए थे तो वो डर के मारे भाग गए थे एक बुक को पढ़ के। सिंपल क्लियर समझ गए कि भाई 25वीं सदी में ये चल रहा है प्ले और ये प्ले दिखाया जा रहा है एक म्यूजियम में। तो चलो हम शुरू करते हैं अपने प्ले को। अब जैसे ही प्ले शुरू होता है तो सबसे पहले स्पॉटलाइट आ जाती है ये हिस्टोरियन मैडम पे। ये हमारी पहली करेक्टर है, इनका ज़्यादा कुछ काम नहीं है प्ले में। ये बस जैसे ही प्ले शुरू होगा सारे म्यूजियम के लोगों को बताएंगे हेलो वेलकम टू हमारा म्यूजियम, और आज मैं आपको बताऊंगी कैसे 2040 में जब मार्स से एलियन अटैक करने आए थे अर्थ पे तो वो अटैक नहीं कर पाए थे क्योंकि एक बुक ने अर्थ को बचा लिया था। सिंपल उन्होंने ऑडियंस को इंट्रोडक्शन देना है और फिर एक प्रोजेक्टर ओपन कर देती है जिसपे प्ले जो है हमारा शुरू हो जाता है। तो अब हिस्टोरियन चली गई है गाइस, अब प्ले शुरू हो चुका है हमारा।
Okay.
और क्या सेटिंग होती है, जैसे हर प्ले की सेटिंग होती है तो सेटिंग होती है मार्स का स्पेस कंट्रोल रूम, ऐसा सब कुछ एटमॉस्फेयर होगा आप देख सकते हो मार्स पे। और मार्स के स्पेस कंट्रोल रूम का जो चीफ था जिसका नाम था माइटी थिंक टैंक, वो वहाँ बैठा हुआ था एक ब्राउन कलर के बॉक्स के ऊपर। उसने चांद सितारे वाले कपड़े पहन रखे थे और उस स्पेस कंट्रोल रूम में कोटेशन भी लगी हुई थी। वो क्या थी कि Mars space control room great mighty think tank bow down before entering, यानी कि वहाँ पे एक वार्निंग साइन लगा था कि कोई भी अगर स्पेस कंट्रोल रूम में एंटर करे तो वो पहले बाउ डाउन यानी कि झुक के सलाम करे माइटी थिंक टैंक को। अब माइटी थिंक टैंक तो वहाँ बैठा ही हुआ था। अब वहाँ पे एक और जन आ जाता है, यानी कि मार्स का एक दूसरा जन, आप कह सकते हो बंदा, वो कौन था? अप्रेंटिस नूडल। उसके लिए मैंने ये डामाटका सीटो वाला एलियन ले लिया है। ये हो गया हमारा अप्रेंटिस नूडल। ठीक है, अब होता क्या है, इसमें दो जने होंगे मार्स स्पेस कंट्रोल रूम में और बाकी तीन जो है एलियन हमारे आयोटा, ऊप और ओमेगा, वो जाएंगे अर्थ पे हमला करने के लिए। तो चलो शुरू करते हैं हम अपने प्ले को।
Okay guys.
अब जैसे ही सीन वन स्टार्ट होता है तो जो नूडल है वो माइटी थिंक टैंक के स्पेस रूम में एंटर करता है। स्पेस रूम में एंटर करके पहले वो उसको अच्छे तरीके से ग्रीट करता है, उसको सलाम करता है, कहता है ओ great mighty think tank ruler और ये सब, आप को अपने ऑर्डर्स बताओ। अब ये जो हमारा माइटी थिंक टैंक है इसे गुस्सा आ जाता है, कहता है कि ये जो तुमने मेरी सैल्यूटेशन बोली है ना, ओ ग्रेट माइटी थिंक टैंक वाली है, ठीक से नहीं बोली हो, तुम कुछ वर्ड्स बीच में से खा गई हो, दोबारा बोलो। अब बेचारा नूडल क्या करे, पूरी की पूरी सैल्यूटेशन दोबारा बोलते हैं अच्छे तरीके से, ओ great mighty think tank ruler of Mars and her two moons, अपने ऑर्डर्स बताओ। तो अब माइटी थिंक टैंक ऑर्डर देता है, कहता है एक काम करो, मेरा जो वो, अ, कम्युनिकेशन बिठाओ, मुझे बात करनी है उस स्पेसशिप से जो हमने उस पागल से प्लानट पे भेजा है। कौन सा प्लानट था वो? तो नूडल बता देता है सर अर्थ है। ठीक है, अब जो है नूडल को वो ऑर्डर दे देता है कि मेरी एक काम करो, मेरी बात कराओ अर्थ पे जो हमने स्पेसशिप भेजा है हमला करने के लिए, उससे मेरी बात करवाओ। और फिर उसको कहते हैं कि अच्छा बात कराने से पहले ना एक और इंपॉर्टेंट काम मेरा करो, मेरे को मेरा मिरर दे दो। अब माइटी थिंक टैंक एक मिरर लेता है नूडल से और मिरर में देख के पूछता है मिरर से, जैसे वो स्नो वाइट के स्टेप मॉम पूछते हैं ना, आईने मेरे आईने ये बता सबसे सुंदर कौन है भला, वैसे ही माइटी थिंक टैंक मिरर को देख के बोलता है मिरर जल्दी से मुझे ये बताओ कि सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट पूरी यूनिवर्स में कौन है। मिरर भी दो मिनट रुक के जवाब देता है सर आप हो। तो ऐसे मिरर पे भी गुस्सा आ जाता है, अच्छा मेरे को धीरे जवाब देगा, अगली बार तेरे को रिप्लेस कर दूंगा। और खुद को मिरर में निहारता रहता है और कहता है अरे मैं कितना अच्छा हूँ, अर्थ के लोग भी बहुत बुरे दिखते हैं। तो एक्चुअली में इस माइटी थिंक टैंक को लगता है कि ये बहुत सुंदर है और बाकी सब लोग अच्छे नहीं दिखते। इवन ये नूडल जो इसका साथी था जो कोशिश कर रहा था कि अर्थ से इसका स्पेसशिप से कनेक्शन करा पाए, उसको भी बोलता है कि तुम भी एक्सरसाइज करनी शुरू कर दो, अगर तुम एक्सरसाइज करोगे तो मेरे जैसे दिखने लगोगे, मेरे जैसा जैसा मैं हूँ ना, एग जैसा बड़ा सा, कैसा दिखता है ये mighty think tank, green colour का एग जैसा। कहता है तुम मेरी तरह का एक्सरसाइज करोगे मेरे जैसे बन जाओगे। तो नूडल कुछ कहता नहीं है, कहता है हाँ सर कर रहा हूँ एक्सरसाइज, कोई नहीं बन जाऊँगा मैं भी आपके जैसा। और नूडल अपने जो है पूरा जो उसको टास्क मिला था कम्युनिकेशन सेट करने का अर्थ के स्पेसशिप से जो अर्थ पे भेजा गया हमला करने के लिए, उससे कनेक्शन बिठाता है। बस कुछ ही सेकंड होते हैं, नूडल कनेक्शन बिठा देता है और वहाँ पे वीडियो कॉल होनी इन लोगों की शुरू हो जाती है। दो एलियन है मार्स पे ही और तीन एलियन अर्थ में पहुँच गए होते हैं। अब वो तीन एलियन कौन कौन से थे? कैप्टन ओमेगा, आयोटा और सार्जेंट ऊप। इनकी फ़ोटो यहाँ देख लो, ये रहे तीन एलियन। अब ये तीन एलियंस क्या होता है गाइस, अर्थ की एक लाइब्रेरी में पहुंच जाते हैं, उसका नाम था सेंट्रल पब्लिक लाइब्रेरी। और जो हमारा नूडल था वो इनसे कनेक्शन सेट करवा देता है। नूडल को ये दिखने शुरू हो जाता है। नूडल इनसे पूछता है तुम कहाँ हो, तो ओमेगा बताता है, जो इनका कैप्टन था बताता है सर हमें समझ में नहीं आ रहा है हम कहाँ पे हैं, एक जगह है, बंद जगह है, बट हमें समझ में नहीं आ रहा है। आयोटा कहता है कि मैंने ये 2000 चीज़ों को काउंट कर लिया जो यहाँ रखी हुई है, मुझे समझ में नहीं आ रहा है क्या है, ऐसा लग रहा है मेरे को कि ये कोई स्टोर रूम टाइप की जगह है। और जो ऊप था, जो तीसरा साथी था इनका, वो कहता है कि मैं तो सात गैलेक्सीज पे आज तक गया हूँ, बट मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि मैं अर्थ की कौन सी जगह में आके रुक गया हूँ। यहाँ पे इन लोगों को समझ नहीं आ रहा होता कि एक लाइब्रेरी में है एलियन, ये बड़े बेवकूफ़ से हैं। तो अब क्या होता है, ये तीनों डिसाइड करते हैं और कहते हैं कि चलो एक काम करते हैं, जो ग्रेट माइटी थिंक टैंक है, जो हमारा रूलर है, उससे पूछते हैं, उसे पता होगा हम कहाँ हैं। तो ये माइटी थिंक टैंक से पूछते हैं सर आपको समझ में आ रहा है कि हम कहाँ पे हैं? तो माइटी थिंक टैंक कहता है एक काम करो, ये जो चीज़ें यहाँ रखी हुई है, यानी कि जो हमारी बुक थी, उनको कहते हैं उनमें से एक बुक मुझे दिखाओ। तो ओमेगा जो था वो एक बुक दिखाता है माइटी थिंक टैंक को, और ये माइटी थिंक टैंक भाई सब पता है क्या कहते हैं हमारी बुक को देख के, बताते हैं अपने साथियों को, कहते हैं अच्छा हाँ हाँ मुझे समझ में आ गया, अर्थ के लोग ना हर समय खाते रहते हैं और जिस जगह में तुम एंटर कर रहे हो वो एक रिफ्रेशमेंट स्टैंड है, यानी कि वो एक खाने पीने की जगह है, कैंटीन टाइप है, और ये सब जितनी भी चीज़ें रखी हैं ये खाने के सैंडविच है। और उन तीनों को बताता है कि ये जो बुक होती है हमारी, उसके लिए बताता है कि ये जो ऊपर वाला कवर है वो भी ब्रेड है, नीचे वाला भी कवर भी ब्रेड है, और बीच वाली फिलिंग जो पेजेस हैं उनको कहता है ये फिलिंग है, ये अर्थ के लोग रोज़ इनको खाते हैं। और फिर उनमें से तीनों में से एक को, जो उनका कैप्टन ओमेगा था, उसको ऑर्डर कहता है कि इस सैंडविच को खा के देखो जरा, मुझे कंफर्म हो जाए कि खाने की ही चीज़ है ये। तो ओमेगा इतना चालू है, खुद नहीं खाता है, आयोटा को कहता है खाने के लिए, कहता है आयोटा तूने ब्रेकफास्ट नहीं करा था तू खा ले। और आयोटा भी पूरा चालू होती है, लड़की है और आयोटा और ओमेगा चालू होती है, आयोटा भी, आयोटा कहते हैं ऊप तू खा ले, मैं नहीं खा रही। तो ऊप बेचारा खाता है बुक को, बुक खाने लायक तो होती नहीं है बुक, बुक गले में अड़ भी जाती है उसकी, जैसे तैसे करके ऊप बुक को खा लेता है। फिर थिंक टैंक पूछता है ऊप से क्या हो गया, अच्छी नहीं थी क्या, टेस्ट अच्छा नहीं था क्या? तो ऊप बताता है सर पता नहीं कैसे बिना पानी के सटकाते होंगे गले में इसको, मार्स की डस्ट भी इससे अच्छी होगी जैसी ये चीज़ थी। ऑब्वियसली बुक हमारी एडिबल तो होती नहीं है, तो कैसे खा लेता वो। अब यहाँ पे जो है नूडल गाइस, वो काफ़ी समझदार है। नूडल आता है डरता डरता बिल्कुल थिंक टैंक के पास और थिंक टैंक को आके कहता है सर मेरे दिमाग में कुछ बात आ रही है, क्या मैं आपको बोल दूँ, डर डर के बोलता है। तो थिंक टैंक कहता है हाँ बताओ। कहता है सर मैंने देखा है पिक्चरों में फिल्म्स वगैरह में देखा है कि ये अर्थ के लोग ये जो सैंडविच है उसको किसी कम्युनिकेशन के लिए यूज़ करते हैं। अब ये थिंक टैंक है गाइस क्रेडिट चोर, जैसे ही इसे लगता है अच्छा ये कम्युनिकेशन डिवाइस हो सकता है, एकदम से बोलता है अरे हाँ हाँ मेरा नेक्स्ट पॉइंट भी यही था, मैं भी यही कहने वाला था, तो एक नंबर का क्रेडिट चोर है। और एकदम से ओमेगा को ऑर्डर दे देता है। ओमेगा को कहता है ये जो सैंडविचेस हैं ये एक कम्युनिकेशन सैंडविचेस हैं, एक काम करो इन्हें अपने कान पे लगाओ और सुनना शुरू करो इनमें से कोई आवाज़ आ रही है या नहीं। तो ओमेगा आयोटा उप तीनों सुनना शुरू करते हैं, तीनों को कोई आवाज़ नहीं आती है। तीनों कहते हैं सर आवाज़ नहीं आ रही है। ओमेगा कहता है शायद फ्रीक्वेंसी अलग है, डरते हैं ये थिंक टैंक से, सीधा नहीं बोलते आवाज़ नहीं आ रही है। ओमेगा कहता है सर फ्रीक्वेंसी शायद हमारी अलग होगी। आयोटा कहता है सर शायद अर्थ के लोगों के कान ज़्यादा तेज़ हैं, हमारे तेज़ नहीं है इसलिए हमें सुनाई नहीं दे रहा। बट ऊप जो है चालबाज नहीं है, ऊप डायरेक्टली बोल देता है कि आवाज़ नहीं आ रही है। उस बात पे भी थिंक टैंक गुस्सा हो जाता है, अच्छा तुम मुझे गलत कह रहे हो, आवाज़ नहीं आ रही तुम्हारे को, मतलब मैं गलत कह रहा हूँ। तो तीनों डर जाते हैं, कहते हैं नहीं सर आ जाएगी आवाज़, हम सुन रहे हैं। तो यहाँ पे आप नोटिस करो कि जब इसने नूडल का आइडिया सुना ना कि कम्युनिकेशन डिवाइस है, तो एकदम से आधी बात सुन के ही ऑर्डर दे दिया सुनने के लिए कि सुनो क्या आवाज़ आ रही है क्या। और जब वो लोग कहते हैं आवाज़ नहीं आ रही तो गुस्सा हो जाता है, तो वो कहते हैं सर हम सुन रहे हैं, आवाज़ आ जाएगी कोई बात नहीं, इतना डरते हैं लोग माइटी थिंक टैंक से। अब नूडल और भी ज़्यादा समझदार है, आप समझ सकते हो। नूडल फिर आता है उसके पास, माइटी थिंक टैंक के पास, और उसको आके कहता है सर एक और बात मेरे दिमाग में आ रही है, क्या मैं आपको बता दूं? तो माइटी थिंक टैंक कहता है अच्छा ठीक है बता दो मेरे को क्या बात आ रही है। कहता है सर मैंने देखा है कि जो ये अर्थ के लोग हैं ये कम्युनिकेशन डिवाइस को ओपन करते हैं और उसको देखते हैं। अब यहाँ पे थिंक टैंक वही काम रिपीट करता है जैसे पहले उसने क्रेडिट चुराया था नूडल का, फिर से क्रेडिट चुरा लेता है नूडल का और कहता है हाँ हाँ मुझे पता है, मुझे पता है ये आई कम्युनिकेशन डिवाइस है। और ओमेगा, ओमेगा कैप्टन है इनकी टीम का, वो जो बीच में जो मैंने दिखाया था ना वो वाला, ओमेगा को कहता है ओमेगा एक काम करो तुम ना एक वहाँ से वो कलरफुल वाला सैंडविच उठाओ जो वहाँ पे रखा हुआ है, सबसे कलरफुल वाला सैंडविच, और उसे ओपन करो और उसको रीड करो। एक्चुअली में हमारा बुक है उसको सैंडविच कह रहा है, कह रहा है सबसे कलरफुल वाला सैंडविच निकालो, ओमेगा उसे रीड करो। ओमेगा ऐसे ही करता है, कलरफुल वाला सैंडविच निकालता है और रीड करने की कोशिश करता है। अब भैया वो कलरफुल सैंडविच कौन सा था? मदर गूस नाम की एक पोएम की कलेक्शन की बुक थी, इतनी बड़ी बुक है वो, उसमें नर्सरी की पोएमें छपी हुई हैं। उसको दिखता है ओमेगा देख के बताता है सर इसमें अर्थ के लोगों की फ़ोटो लगी है, जैसे बच्चों की वाली जो बचपन में हमारी किताबों में फ़ोटोज़ ज़रूर होती थी ना, अब नहीं होती है इतनी, पहले तो होती थी। कहता है सर इसमें बहुत सारी फ़ोटोज़ लगी हुई हैं। और आयोटा कहता है कि सर इसमें तो कोडिंग कर रखी है, जो हमारे अल्फ़ाबेट्स थे वो इनको एक टाइप के कोड लगते हैं, इन्हें तो नहीं पता ना क्या लिखा हुआ है, ए बी सी डी हमारी या जो हमारे अल्फ़ाबेट्स थे इन्हें तो नहीं पता था। तो आयोटा कहता है सर कुछ कोड लिखे हुए हैं। आप कोड की बात सुनते हैं थिंक टैंक खुश हो जाता है, कहते हैं देखो मैंने कहा था ये कितने इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ में कोड्स लिखे हैं, चलो इन कोड्स को डिसाइफर करो, देखो क्या लिखा है। तो आप यहाँ देख सकते हो आइडिया तो नूडल ने दिया था पढ़ने का, बट सारा क्रेडिट ये चुरा लेता है। अब ऊप कहता है कि सर यहाँ कुछ लाइनें डली हुई हैं, कुछ सर्कल बने हुए हैं, बट हमारे पल्ले नहीं पड़ रहा है क्या लिखा है। अब नूडल और भी ज़्यादा इंटेलिजेंट है, आपको पता चलेगा। अब नूडल फिर आता है थिंक टैंक के पास, कहता है सर मैं कुछ कहना चाहता हूँ, क्या प्लीज़ कह दूँ?
थिंक टैंक कहता है हाँ बता दो। अब नूडल बताता है कि सर हमारी जो केमिकल लेबोरेटरी वाली टीम थी ना, उन्होंने कुछ विटामिन्स दिए थे कि अगर ये लोग ये विटामिन्स खा लेंगे तो इनकी मेमोरी और शार्प हो जाएगी, पावर दिमाग की शार्प हो जाएगी, इन्हें कह दो वो खा ले। अब माइटी थिंक टैंक फिर से नूडल का क्रेडिट चुरा के उन्हें ऑर्डर करता है कि जल्दी से विटामिन खाओ। ये तीनों अपनी जेब में से विटामिन निकालते हैं, खाते हैं, इनका माइंड शेक करते हैं और इनके दिमाग की बत्ती जल जाती है और अब इन्हें हमारी जो कुछ भी उस बुक में लिखा होता है सब चीज़ें पढ़ने में आ जाती हैं। अब ये इतने बेवकूफ़ होते हैं, इन्हें थोड़ी पता था कि ये पोएम की किताब है, इसमें सब ऐसी बातें लिखी हुई है मनघड़ंत। ये जो जो पोएम पढ़ते हैं उस उसको सच मान लेते हैं। अब पहली पोएम पढ़ती है ओमेगा, उस पोएम को मैं आपको लाइन बाय लाइन रीड कराती हूँ। पहली पोएम वो पढ़ती है ओमेगा, मिस्ट्रेस मैरी। मुझे कैसे पता चला ओमेगा लड़की है, यहाँ देख लो एनसीईआरटी में लिखा है she reads with great seriousness.
Mistress Mary.
Quite contrary, how does your garden grow with cockle shells and silver bells and pretty maids all in a row. तो ये वाली जैसे ही पोएम ऊप पढ़ता है हंसने लगता है। इस पोएम में क्या लिखा है कि मिस्ट्रेस मैरी के गार्डन में क्या क्या उग रहा है, कॉकल शेल्स उग रही हैं, सिल्वर बेल्स उग रही हैं और सुंदर सुंदर लड़कियां उग रही हैं। तो ये लाइन सुन के ऊप हंसने लगता है, हे हे हे, इनके गार्डन्स में मेडन ग्रो हो रही हैं। तो भाई जैसे ही ऊप हंसता है तो थिंक टैंक डांट देता है। थिंक टैंक कहता है ओ हंसने का टाइम नहीं है ये, देख तो जरा इन्होंने क्या लिख रखा है, ये लोगों को तो एग्रीकल्चर करना भी आता है, इन्हें तो माइनिंग करनी आती है, इन्होंने सिल्वर को मेंशन कर रखा है, इन्हें कॉकल शेल्स उगाने आते हैं। तो माइटी थिंक टैंक सोचता है कि भाई मैं अर्थ के लोगों को तो बहुत प्रिमिटिव बेवकूफ़ सा समझ रहा था और अर्थ के लोगों को तो एग्रीकल्चर भी आती है, माइनिंग भी आती है, तो ये डर जाता है और इसे लगता है शायद हम अर्थ के लोगों को डायनामाइट और एक्सप्लोजिव्स बनाने भी आते हो, तो ये बहुत डर जाता है उस समय पे। और नूडल को कहता है नूडल हमारी इन्वेजन फ्लीट कैसी है, कहाँ है अभी इन्वेजन फ्लीट क्या गाइस, वो हमलावर जो इन्होंने हमारे प्लानट पे बिल्कुल तैनात कर दिए थे कि आगे हमारे प्लानट को बिल्कुल हमला कर देंगे, उनके बारे में नूडल से पूछता। नूडल कहता है सर रेडी है, बताओ ब्लास्ट करें अर्थ पे? तो कहता है नहीं नहीं रुक जाओ अभी हमें अर्थ के बारे में और इन्फॉर्मेशन पता चल रही है। तो आप देख लो ये पहली वाली पोएम से हम थोड़ा बच गए थे कि ये मार्स वाले हमारे पे हमला करने नहीं आ रहे थे, ठीक है। अब अगली पोएम पढ़ती है आयोटा, देख लो आप आयोटा भी लड़की है, she reads gravely लिखा है। अब आयोटा पढ़ती है, hey diddle diddle the cat and the fiddle, the cow jumped over the moon, the little dog laughed to see such sport and the dish ran away with spoon. अब ये दूसरी वाली पोएम इन्हें और ख़तरनाक लगती है, क्यों? क्योंकि इसमें लिखा है कि cow jumped over the moon, यानी कि इनको लगता है कि हमारे जो अर्थ की गाय हैं उन्हें स्पेस में जाना आता है। और दूसरी लाइन ये पढ़ते हैं little dog laughed to see such sport, तो माइटी थिंक टैंक डर जाता है कि हमारे यहाँ के जो डॉग और एनिमल्स हैं उनमें भी सेंस ऑफ ह्यूमर है। और ऊप को ये लाइन पढ़ के हंसी आ रही होती है कि जो चम्मचा है वो प्लेट के साथ भाग गया है। तो ऊप तो हंसता रहता है पोएम पढ़ के, बट माइटी थिंक टैंक बहुत डर जाता है, उसे लगता है अरे भैया ये अर्थ के लोगों को तो काओ को भी गायों को भी पहुँचाना आता है स्पेस में, इन लोगों को तो एनिमल्स के पास भी सेंस ऑफ ह्यूमर है, तो बहुत डर जाता है और नूडल को कहता है भाई आज हम हमला नहीं करने इन्वेजन फ्लीट को कह दो आज कोई हमला वमला नहीं होने वाला, ये अर्थ वाले बड़े खतरनाक है, इनकी तो काऊ को भी स्पेस में जाना था, पता चले हमारे पे ही हमला कर देंगे, तो मना कर देता है कोई हमला आज नहीं होगा। तो यहाँ भाई हम बच गए, ये वाली पोएम ने हमें बचा लिया, ठीक है। अब एक और चीज़ होती है वो तो और इंटरेस्टिंग है। अब जो तीसरी पोएम होती है वो पढ़ता है ऊप। अब ऊप कौन सी पोएम पढ़ता है गाइज, ये हम्प्टी डम्प्टी वाली, और आपको पता है हम्प्टी डम्प्टी जैसा कौन दिखता है, थिंक टैंक दिखता है। थिंक टैंक बिल्कुल ऐसा ही गोल एग जैसा है और हम्प्टी डम्प्टी भी ऐसा है। अब वो पढ़ता है poem, Humpty Dumpty sat on a wall, Humpty Dumpty had a great fall, all the king horses and king's men can not put Humpty together again. अब जैसे ही ये पोएम पढ़ता है ऊप और फोटो देखता है हम्प्टी डम्प्टी की, वो ऐसे दिखाता है, देखो सर ये तो आप हो, और थिंक टैंक डर जाता है, वैसे ही डरपोक है ये, बनता ही बनता है अपने आप को, डर जाता है देख के और कहता है अरे ये तो मैं हूँ, ये जिसको इन्होंने हम्प्टी डम्प्टी लिखा है ये तो मैं हूँ, दैट मीन्स अर्थ के लोगों को तो मेरे बारे में जानकारी है। और वो ये वाली लाइन पढ़ता है हैड अ ग्रेट फॉल, तो इसको लगता है कि हम अर्थ के जितने भी लोग हैं अपने किंग्स के साथ अपने हॉर्सेस के साथ मार्स पे हमला करने वाले हैं और हम्प्टी डम्प्टी यानी कि जो थिंक टैंक है उसको पकड़ने वाले हैं। तो थिंक टैंक डर जाता है, इतना डर जाता है कि ओमेगा और ऊप और आयोटा तीनों को कहता है भाई भागो भागो भैया भागो इस लाइब्रेरी से, सारे सुराग उराग मिटा दो और अपना स्पेसशिप लेके मार्स वापस आ जाओ, भाग जाओ। और वहीं पे नूडल को ऑर्डर करता है, नूडल एक काम करो मेरे लिए तो स्पेस कैप्सूल रेडी कर दो, मैं तो मार्स से ही भाग रहा हूँ। तो ये इतना डर जाते इसे लगता है ये हम्प्टी डम्प्टी वाली पोएम पढ़ने के बाद कि भाई माइटी थिंक टैंक के बारे में अर्थ के लोग जानते हैं और अर्थ के लोग आके हमला करने वाले हैं माइटी थिंक टैंक के ऊपर। तो इतना डर जाता है कि उसको बोलता है नूडल को कि मेरे लिए एक स्पेस कैप्सूल तैयार करो। नूडल पूछता है सर कहाँ जाओगे आप? सर कैप्सूल तो तैयार कर दूंगा, जाना कहाँ है आपने? कहते हैं मैं हंड्रेड मिलियन माइल्स अवे दूर जो प्लानट है अल्फा सेंटारिया वहाँ चला जाऊँगा और इन्वेजन फ्लीट जो हमलावर थे ना पूरे मार्स के उनको लेके ये हमारा माइटी थिंक टैंक मार्स वालों का माइटी थिंक टैंक रूलर भाग जाता है, क्योंकि इसे डर लग जाता है कि अर्थ के लोग उस पर हमला कर देंगे। और यहाँ से जितने लाइब्रेरी में पहुँचे हुए थे ना आयोटा वगैरह, ये भी चले जाते हैं और इस प्रकार अर्थ बच जाता है हमला होने से मार्स का। तो ये तरीके से गाइज ये पुरानी सी किताब ने राइम की नर्सरी वाली इसने हमें बचा लिया था। अब ऐसे ही आपका पूरा ये प्ले एंड हो जाता है और वहाँ उस म्यूजियम में भी जो प्ले चल रहा था वो एंड हो जाता है। जैसे ही प्ले एंड होता है तो हिस्टोरियन के ऊपर स्पॉटलाइट वापस आ जाती है। जैसे मैं आपको ये प्ले सुना रही हूँ वैसे वहाँ हिस्टोरियन सुना रही थी। अब हिस्टोरियन बताती है कि अब पच्चीसवीं सदी चल रही है और अब वैसा कुछ नहीं। अब जो हिस्टोरियन बताएगी वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जानने के लिए। हिस्टोरियन बताती है कि अब पच्चीसवीं सदी चल रही है, अब मार्स के लोग और अर्थ के लोगों के बीच में कॉन्टैक्ट है। आप रीड करो एनसीईआरटी की लाइन। हिस्टोरियन बताती है कि अब ऐसा कुछ नहीं है, अब मार्स और अर्थ के लोग काफ़ी फ्रेंडली है, और मार्स का जो वो रूलर माइटी थिंक टैंक था वो वहाँ का रूलर नहीं है। इवन वहाँ का रूलर अब कौन बन गया है, वहाँ का रूलर अब नूडल बन गया, क्योंकि नूडल समझदार था ना, ये जिसको मैंने कहा था ये टमाटर का सीट वाला एलियन, अब नूडल वहाँ का एलियन बन गया मार्स का। और इवन अब मार्स और अर्थ के लोग काफ़ी अच्छे कॉन्टैक्ट में है। अर्थ के लोगों ने मार्स के लोगों को अब सैंडविच और बुक के बीच का डिफरेंस भी बता दिया है। इवन हम अर्थ के लोगों ने मार्स पे एक लाइब्रेरी भी खोल दी है। और फिर लास्ट में हिस्टोरियन बताती है कि अभी भी मार्स के लोग कोई भी बुक पढ़ लेते हैं, बट जो मदर गूज बुक है उसको कभी भी नहीं पढ़ते हैं, अभी भी डरते हैं वो लोग उस बुक से। तो विद दिस आपका ये प्ले एंड हो जाता है। देख रहे हो कितना छोटा सा प्यारा सा प्ले था भाई, कभी बुक को सैंडविच कह रहे हैं, कभी सुनने का डिवाइस करें, कभी देखने का डिवाइस करें, और तीन पोएम पढ़ के ही डर गए हमारी ये, और हमारी अर्थ बच जाती है मार्स के एलियन इन्वेजन से। तो यहाँ पे हमारा चैप्टर एंड होता है। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अब आप सोच रहे हो चैप्टर्स तो सब खत्म हो गए, नेक्स्ट वीडियो में क्या पढ़ेंगे, तो गाइस नेक्स्ट वीडियो से हमारा रिवीजन बैच ऑन हो जाएगा। तो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में हमारे रिवीजन बैच में। अगर आपको इंग्लिश के सभी चैप्टर्स पढ़ने हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, नोट्स चाहिए मेरी इंस्टाग्राम आईडी का लिंक मैंने वहाँ summary, notes, PDFs, important question सब आपको मिल जाएगा इंग्लिश और एसएसटी का। और इंस्टा नहीं चलाते तो पिन कमेंट चेक कर लो, कोई क्वेरीज है तो पूछ लो। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.